हेलो एवरीवन, आज जो मैं आपके साथ सेशन लेने वाला हूं वो निमसेट 23 और 24 स्टूडेंट के लिए। देखिए, अगर आप कोई बहुत बड़ा सपना देखते हैं, कुछ अच्छा करना चाहते हैं, कुछ प्लान करते हैं, तो वो चीज जब भी मिल सकती है जब आप उस पर कुछ एक्शन लें। अगर हम केवल सोचते रह जाएंगे तो कभी भी कुछ नहीं मिलेगा। आज मैं इतने सालों से पढ़ा रहा हूं, इतने सालों के एक्सपीरियंस में मैंने देखा है कि कई लोग ऐसे होते हैं जो बहुत बड़े-बड़े प्लान करते हैं पर उसके बाद उनके पास कोई एक्शन प्लान नहीं होता। जैसे मैं अगर बात करूं निमसेट की, तो मैंने देखा है कई बच्चे बोलते हैं कि सर हमको एनआईटी जाना है और एनआईटी त्रिची ही जाना है, सूरतकल जाना है, कैलिकट जाना है। मैं पूछता हूं उसके लिए क्या करोगे? बोलते हैं सर फर्स्ट ईयर अभी है, सेकंड ईयर से करेंगे। कुछ बोलते हैं सर अभी सेकंड ईयर है, हम तो फाइनल ईयर से करेंगे। नहीं सर अभी कॉलेज का बहुत प्रेशर है, हम ड्रॉप लेके करेंगे। और जब फाइनल ईयर कंप्लीट हो जाता है, जब ड्रॉप लेने की सोचते हैं तो डर लगता है कि अभी तक करा ही नहीं है कुछ पढ़ाई, जब अभी तक कोई मेहनत ही नहीं की तो पता नहीं ड्रॉप ईयर में होगा कि नहीं, और अपनी दिशाएं बदल लेते हैं। ये केवल निमसेट के लिए नहीं है, हर फील्ड के लिए, पर क्योंकि निमसेट का सेशन है इसलिए निमसेट की बात कर रहा हूं। पर दूसरी ओर मैंने देखा है कि ऐसे भी बच्चे होते हैं, जैसे मैं आपको बता दूं, जो बच्चा इस समय ट्वेल्थ अपेयरिंग है, जिसको निमसेट 25 में देना है, वो भी हमारे यहाँ इंक्वायरी करके कि सर जिस दिन बैच चालू हो, हम अगर आप अभी कर रहे हैं तो अभी ज्वाइन कर लें। ऐसे भी लोग होते हैं। फर्स्ट ईयर से अपने आप को तैयार करना चालू कर देते हैं, सेकंड ईयर से कर देते हैं, यानी वेट नहीं करते। कुछ लोगों को पता ही लेट चलता है पर कर देते हैं। और उसके लिए ये जरूरी नहीं है कि आपको कोई क्लास ज्वाइन करना ही पड़े। उसके लिए सबसे जरूरी है proper action plan. Proper action plan का मतलब हम जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन होना। पहला काम इंफॉर्मेशन होना, दूसरा हमारे को अपने आप को स्टैंडिंग देखना कि मैं कहां स्टैंड कर रहा हूं, तीसरा सेल्फ डिसिप्लिन होना। और इन तीनों चीजों का अगर कॉम्बिनेशन किसी स्टूडेंट में है तो इसके बाद मुझे नहीं लगता कि वो सफल नहीं होगा। अब बात आती है, एक तो तरीका ये हो सकता है, दूसरा कई लोग बहुत अच्छे से प्लान कर लेते हैं पर एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं। उनके लिए impetus gurukul मैं बोलूंगा कि जैसे अभी हम लोग फिफ्टींथ ऑफ मार्च से एक नया बैच 23-24 के लिए स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आपका निमसेट एग्जाम ईयर 23 या 24 है और आप सेल्फ डिसिप्लिन नहीं हो पा रहे हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं पर कैसे करनी है, क्या करनी है, कितनी पढ़नी है, कौन सी बुक सॉल्व करना है, किस तरह के मटेरियल को सॉल्व करना है, इसी में कंफ्यूजन है, तो मैं कहूंगा बिल्कुल देर ना करें, इमीडिएटली एक्शन लें और ज्वाइन करें और पढ़ाई चालू कर दें। क्या होगा जब आप कोई भी किसी भी इंस्टीट्यूट को जब ज्वाइन करते हैं, जैसे हमें कोच की जरूरत क्या पड़ती है, आप देखते हो कि हर अच्छे प्लेयर के साथ एक कोच होता है, कोई गाइडेंस करने वाला होता है। हर बच्चा जो सफल हो रहा है उसमें से आप देखते होंगे कि मैक्सिमम बच्चे वो होते हैं जो कि किसी गाइडेंस के अंदर पढ़ते हैं, क्योंकि गाइडेंस कहीं ना कहीं हमें प्रॉपर वर्ड ही गाइडेंस मतलब हमें कहीं ना कहीं गाइड करता है। तो जब आप impetus gurukul के साथ जुड़ते हैं तो सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि एक तो आपकी रोज की रेगुलर क्लासेस हो जाती हैं, एक फिक्स टाइम टेबल होता है कि आपको हर दिन क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और किस मटेरियल से पढ़ना है।
फिर जो आप पढ़ते हैं उसका वीकली एक टेस्ट होता है, उस टेस्ट से आपको पता चलता है कि मैं कहां स्टैंड कर रहा हूं। और इस तरह से जब ये सेशन रेगुलर चलता रहता है, जैसे अभी जो बच्चा ज्वाइन करेगा, मैं आपको बता दूं अभी ज्वाइन करने से लगभग आपका टू टाइम सिलेबस कंप्लीट होगा। इनफैक्ट ये जो बैच हम स्टार्ट कर रहे हैं, इसके पहले लास्ट ईयर से ही बैच स्टार्ट हो गए थे और बैच कुछ बैच ऐसे भी हैं एबीसी जिनका वन राउंड ऑफ सिलेबस हो गया, जिन्होंने एक्शन ले लिया। तो अभी भी आप एक्शन में नहीं आए तो मैं आपको कहूंगा तुरंत एक्शन में आइए, प्लान करिए, एक्शन लीजिए और ज्वाइन करिए और रेगुलर होकर अपनी पढ़ाई करिए। क्योंकि जहां आपने ज्वाइन किया और पढ़ाई रेगुलर होकर करना चालू की तो अपने आप ही एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा, समय रहते हुए सिलेबस कंप्लीट होगा, उस सिलेबस का रिवीजन होगा, प्रॉपर टेस्टिंग होगी, ये सारी चीजें आपको टाइमली मिलेंगी। तो बस यही कहना चाहूंगा कि अगर आपका कोई सपना बड़ा है तो उतना ही बड़ा एक्शन लीजिए, जितना बड़ा ड्रीम उतने बड़े एक्शन, जब भी वो पूरा होता है। Thank you and all the best.